हाय बच्चे लोग, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे और अच्छी तरीके से खेल कूद रहे होंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल जायसवाल और आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR Juniors. तो दोस्तों एक सरप्राइज आपको बहुत दिनों से मैं आपको देने की कोशिश कर रहा था, जो कि है एक न्यू टीचर। तो वो JR Juniors पे हमारे साथ जुड़ गई हैं। दोस्तों मैं तो आपको पढ़ाता रहूंगा ही, बहुत सारे सब्जेक्ट्स मैं आपको पढ़ाता रहूंगा, लेकिन जो बाकी छोटे बच्चे हैं उनके लिए हमने एक नई मैडम को हायर किया हुआ है और वो मैडम का नाम है प्रिया मिश्रा मैडम। तो अभी आपको प्रिया मिश्रा मैडम पढ़ाएंगे बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स, बीच-बीच में मेरे वीडियोस भी आएंगे, बीच-बीच में उनके वीडियोस भी आएंगे और बहुत अच्छी तरीके से हम सभी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे। तो बस हमारे साथ बने रहना। तो अभी मैं जा रहा हूं, अभी प्रिया मैडम लेक्चर को शुरुआत करेगी, वीडियो की शुरुआत करेगी, पढ़ाने को शुरुआत करेगी। तो आप लोग बस सपोर्ट करना और अच्छे अच्छे लाइक और अच्छे अच्छे कॉमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है?
Hello everyone, my name is Priya and welcome to JR Juniors. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज का लेक्चर है फिफ्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स का लेक्चर वीडियो एंड ये चैप्टर है twelfth chapter and chapter name is perimeter and area. Okay, so इसका प्रीवियस लेक्चर जिन्होंने नहीं देखा होगा सो प्लीज़ आप लोग इसका प्रीवियस लेक्चर जो था आ, ये हमारा 49 एक्सरसाइज है और आप लोग प्लीज़ 48 एक्सरसाइज देख लीजिए। अगर आप लोग वो देख लेंगे तो आप लोगों को ये बहुत ईजी पड़ेगा, समझ आ जाएगा कि इसको सॉल्व कैसे करना है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था कि हमें Perimeter कैसे फाइंड करना है, उसका इजी मेथड हमने देखा हुआ था। वो वो मेथड किस चीज़ के लिए था? वो मेथड था कोई भी रैंडम जो हमें एंगल्स दिए होते हैं उसके लिए वो मेथड यूज़ करते हैं। एंड अगर हमें रेक्टेंगल एंड स्क्वायर दिया हुआ होगा तो उसके लिए कैसे फाइंड करते हैं वो हम पढ़ेंगे इस एक्सरसाइज में। ओके, सो स्टार्ट करते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, then उसके बाद क्या करेंगे, एक्सरसाइज पे आएंगे एंड एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी और जो सिमिलर क्वेश्चंस होंगे वो आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे एंड मैं डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे फर्स्ट फॉर्मूला क्या दिया हुआ है, perimeter of rectangle. Perimeter of rectangle, rectangle का Perimeter हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। ओके, सो उसका फॉर्मूला क्या है, perimeter of rectangle is equals to two into length plus two into breadth. Two into length, two से क्या करना है, उसके लेंथ को, जो हमारा रेक्टेंगल होगा, फॉर एग्जांपल ये हमारा रेक्टेंगल है, तो इसको क्या करना है, इसके लेंथ को टू से इंटू करना है एंड क्या करना है, बीच में ऐड आएगा and then two into breadth, उसके ब्रेथ को, उसकी चौड़ाई को टू से इंटू करना है। ओके, सो इस फॉर्मूला को आप लोगों को लर्न करना है, ये आपको लर्न रहेगा तो ही आप जितने भी क्वेश्चंस एक्सरसाइज में दिए हुए हैं वो आप सॉल्व कर पाएंगे। ओके, सो फर्स्ट एग्जाम्पल आप लोगों को एग्जाम्पल देके बताती हूँ मैं। ये रहा हमारा एक एग्जाम्पल।
जो कि है एक रेक्टेंगल। ओके, इसको देख के आप लोगों को पता चल रहा होगा कि ये रेक्टेंगल है, स्क्वायर तो नहीं दिख रहा ना। सो, ये रेक्टेंगल है, इसका ब्रेथ कितना दिया हुआ है, थ्री सेंटीमीटर इसका ब्रेथ दिया हुआ है एंड इसका लेंथ कितना दिया हुआ है, सेवन सेंटीमीटर। ओके, ये होता है लेंथ एंड ये होता है ब्रेथ, ये होती है लंबाई एंड ये होती है चौड़ाई। ओके, सो इसका क्या करना है, हमें फॉर्मूला में क्या बताया है कि टू इंटू लेंथ मीन्स कि टू से इंटू किसको करना है, लेंथ को, इसकी ये लेंथ है इसका, तो ये क्या करना है हमें टू इंटू सेवन, सेवन हमारा लेंथ है तो क्या करेंगे, लेंथ की जगह पे डालेंगे and plus two into breadth. तो कहाँ है हमारा ब्रेथ, ये रहा हमारा ब्रेथ, कितना है ब्रेथ हमारा, थ्री है, तो क्या करेंगे, टू को इंटू करेंगे थ्री से। ओके, सो क्या आ जाएगा, two into seven plus two into three. Okay, and उसको क्या करना है, इंटू करना है एंड then क्या करना है, उसको ऐड कर देना है। ओके, सो सेवन इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर्टीन। सो यहाँ क्या आएगा, फोर्टीन प्लस, बीच में प्लस है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा ऐड का सिंबल। ओके, प्लस क्या है, two into three, two into three six, तो यहाँ क्या आ जाएगा, सिक्स। ओके, एंड then क्या करना है, बीच में ऐड है तो मीन्स कि हमें फोर्टीन को एंड सिक्स को क्या करना है, ऐड करना है और आंसर हमें क्या मिलेगा, ट्वेंटी। ओके, सो हमारा फाइनल आंसर क्या है इस रेक्टेंगल का, Perimeter क्या है, Perimeter ऑफ रेक्टेंगल इसका क्या है, ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके, ऐसे ही सेम मैं इसका ही वैसे ही एग्जाम्पल्स और भी आपके एक्सरसाइज में दिया हुआ है, वो हम थोड़ी देर बाद सॉल्व करेंगे। ओके, सो अब क्या करते हैं, हम सेकंड फार्मूला पे आते हैं। सेकंड फार्मूला में क्या दिया हुआ है, formula for perimeter of square. Square का Perimeter हमें कैसे फाइंड करना है, जैसे हमने रेक्टेंगल का Perimeter फाइंड किया और उसका एक फार्मूला था, वैसे ही स्क्वायर का Perimeter फाइंड करने के लिए भी हमें एक फार्मूला दिया गया है। उसका क्या फॉर्मूला है, perimeter of square is equals to four into length of one side. Four से क्या करना है, उनका ये जो स्क्वायर होता है, स्क्वायर है, इसका वन साइड जो होगा वो क्या होगा, फोर से इंटू होगा। ओके, क्या है हमें हमारा formula, perimeter of square is equals to four into length of one side. और लेंथ ऑफ वन साइड क्यों बताया गया है, क्यों दिया गया है, इसीलिए दिया गया है क्योंकि स्क्वायर के जितने भी साइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। अगर यहाँ पे सिक्स सेंटीमीटर दिया हुआ है एक साइड हमें, तो इसका मतलब हमें खुद से समझना है कि यहाँ भी सिक्स सेंटीमीटर है, सिक्स सेंटीमीटर है, यहाँ भी सिक्स सेंटीमीटर है एंड यहाँ भी सिक्स सेंटीमीटर है। ओके, इसीलिए हमें क्या बता दिया हुआ है, लेंथ ऑफ वन साइड, क्योंकि स्क्वायर के सारे साइड सेम होते हैं। ओके, सो क्या करते हैं हम इसको सॉल्व करते हैं। ये हमारा एक स्क्वायर है, स्क्वायर में हमें सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर दिया है। अब हमें क्या करना है, फॉर्मूला के बेसिस पे ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ओके, इसका Perimeter फाइंड करना है। तो क्या करेंगे, क्या दिया है हमें, फोर इंटू लेंथ, तो मीन्स कि फोर इंटू लेंथ क्या है हमारे पास, सिक्स सेंटीमीटर, तो यहाँ क्या आ जाएगा, सिक्स। देन इन दोनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आंसर क्या मिलेगा, ट्वेंटी फोर। अब क्या हमें पता चल रहा है कि perimeter of square, perimeter of this square is twenty four centimetre. Okay, I hope आप लोगों को ये दो एग्जाम्पल्स से समझ में आया होगा। अब हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो ये रहा हमारे एक्सरसाइज का first question. Okay, so first question में हमें क्या दिया हुआ है, वर्ड प्रॉब्लम्स है। ओके, सो वर्ड प्रॉब्लम में हमें क्या दिया हुआ है, सेवन सेंटीमीटर लॉन्ग है एंड क्या है, फोर सेंटीमीटर उसका जो ब्रेथ होता है ये होता है ये। ओके, अब ब्रेथ उसकी चौड़ाई जो होती है वो है। ओके, सो हमें क्या करना है कि उसका क्या बनाना है, रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। ओके, एंगल बनाएंगे हम, इससे हमें पता चलेगा कि इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज करना है। ओके, सो इसका लेंथ क्या दिया हुआ है हमें, सेवन सेंटीमीटर। ओके, देन क्या दिया हुआ है हमें, फोर सेंटीमीटर का इसकी चौड़ाई दी हुई है जो कि है यहाँ पे फोर सेंटीमीटर। ओके, अब हमें क्या करना है, फॉर्मूला पुट करना है। अभी ये हमें समझ आ गया कि ये क्या है, रेक्टेंगल है, तो इसमें कौन सा फॉर्मूला आएगा, रेक्टेंगल का फॉर्मूला आएगा। और रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या है, हमने पहले देख चुके हैं कि क्या है हमारा रेक्टेंगल का फॉर्मूला। Perimeter ऑफ और rectangle is equals to two into length plus two into breadth. Okay, so क्या करेंगे हम यहाँ पे अपना फॉर्मूला लिखेंगे, two into length plus two into breadth. Okay, then क्या करना है, फॉर्मूला में जो भी हमें वैल्यूज दी हुई है उसको पुट करेंगे। सो, क्या पुट करेंगे हम, टू इंटू लेंथ क्या है हमारे पास, सेवन सेंटीमीटर, तो यहाँ क्या आएगा, seven centimetre plus two into breadth क्या दिया हुआ है हमें, ब्रेथ मतलब चौड़ाई, ब्रेथ क्या दिया हुआ है हमें, फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ क्या आ जाएगा, फोर। ओके, देन क्या करना है हमें, इन दोनों को ऐड कर देना है, सॉरी मल्टीप्लाई करना है एंड देन क्या करना है, ऐड करना है। सो सेवन इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर्टीन, एंड देन बीच में ऐड, उसके बाद टू इंटू फोर कितना होगा? एट होगा। तो यहाँ क्या आएगा? एट। अब क्या करना है हमें? लास्ट स्टेप, लास्ट स्टेप जो कि है हमारा ऐड। अब इन दोनों को क्या करेंगे? ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद हमें क्या आंसर मिलेगा? Fourteen plus eight is equals to twenty two. So हमारा आंसर क्या है? Perimeter ऑफ ये जो सॉरी इसका रेक्टेंगल का क्या है Perimeter? Twenty two centimetre. Okay, आपको वर्ड्स में अच्छी तरह से अपनी नोटबुक में लिखना है। ओके, अब हम क्या करते हैं? सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो कि इसका ही सिमिलर क्वेश्चन है। ओके, इसके बाद हम क्या करेंगे? एक और थर्ड क्वेश्चन देखेंगे जिसमें हम क्या फाइंड करेंगे? स्क्वायर का फाइंड करेंगे। Okay, so second question, second question में हमें क्या दिया हुआ है? लेंथ 20 मीटर का दिया हुआ है एंड ब्रेथ कितना दिया हुआ है, विड्थ कितना दिया हुआ है? 12 मीटर का। ओके, सो क्या करते हैं? सबसे पहले ड्रॉ करते हैं। अब 20 सेंटीमीटर का दिया हुआ है तो ये रहा हमारा 20 सेंटीमीटर का लेंथ। यहाँ क्या आ जाएगा? 20 मीटर, सॉरी मीटर का है तो मीटर आ जाएगा। ओके, देन उसका विड्थ कितना दिया हुआ है? विड्थ 12 दिया हुआ है, तो 20 से हम थोड़ा सा कम लेके ड्रॉ करेंगे। आप लोग स्केल पेंसिल का यूज़ करके ड्रॉ करेंगे, मेरे पास नहीं है तो मैं इससे ड्रॉ कर रही हूँ, इसीलिए थोड़ा सा टेढ़ा वगैरह हो सकता है। आप लोग अपने नोटबुक में अच्छी अच्छी तरह से स्केल पेंसिल का यूज़ करके क्लियर ड्रॉ करेंगे। ओके, देन क्या करना है हमें? 12 मीटर, यहाँ पे क्या है? ये 12 मीटर का है तो 12 मीटर आ गया। अब क्या करेंगे हम? अब करेंगे हम वैल्यूज़, यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे एंड देन क्या करना है? वैल्यूज़ को पुट करना है। ओके, सो क्या है हमारा फॉर्मूला? फॉर्मूला है हमारा two into length, length plus two into breadth. Okay, अब क्या करना है? वैल्यूज को पुट करना है। टू इंटू लेंथ क्या दिया हुआ है हमें? ट्वेंटी मीटर, तो यहाँ क्या आ जाएगा? Twenty plus two into breadth, क्या ब्रेथ कितना दिया हुआ है? ट्वेल्व, तो यहाँ क्या आ जाएगा? ट्वेल्व। देन ट्वेंटी इंटू टू हो जाएगा फोर्टी, सो यहाँ पे आ जाएगा forty plus twelve into two कितना हो जाएगा? Twenty four. And then last step क्या है? फोर्टी प्लस ट्वेंटी फोर, इन दोनों को क्या करना है? ऐड करना है। तो क्या करेंगे हम? इन दोनों को ऐड करेंगे। फोर्टी प्लस ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा? सिक्सटी फोर। और ये क्या दिया हुआ है? मीटर्स में दिया हुआ है, तो हमें क्या मिलेगा मीटर्स में आंसर? Sixty four metre.
आप लोग इसको वर्ड्स में अच्छी तरह से लिखेंगे, नहीं तो आप लोगों का मार्क्स कट जाएगा। ओके, सो ये रहे हमारे दो रेक्टेंगल के बेसिस पे question, perimeter of rectangles. Okay, इसके बाद क्या करेंगे हम, थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जिसमें क्या रहेगा, स्क्वायर का Perimeter फाइंड करना रहेगा। ये रहा हमारा third question and third question में हमें क्या दिया हुआ है, साइड ऑफ स्क्वायर 9 सेंटीमीटर और हमें फाइंड क्या करना है, perimeter of square. Okay, so इसका क्या करना है, Perimeter फाइंड करना है। इसमें हमें क्या दिया हुआ है, नाइन सेंटी नाइन मीटर्स का में मेजरमेंट दिया हुआ है। ओके, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। ड्रॉ करते हैं, क्या ड्रॉ करना है हमें, स्क्वायर ड्रॉ कर स्क्वायर ड्रॉ करना है। और स्क्वायर के क्या होते हैं, जितने भी साइड्स होते हैं उसके फोर साइड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। ओके, सो ड्रॉ करते हैं, आप लोग अच्छी तरह से ड्रॉ करेंगे अपना स्केल पेंसिल का यूज़ करके। चलो अब इसमें क्या करेंगे, इसका नेमिंग करते हैं। आप लोग नेमिंग, हमने कुछ क्वेश्चंस में नेमिंग नहीं किया है, बट आप लोग नेमिंग कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। ओके, इससे आपके मार्क्स में कट या कट नहीं होगा और अगर डालोगे तो अच्छा दिखेगा, इसके लिए हम डाल सकते हैं, तो इसका हम डाल देते हैं। ओके, एक क्वेश्चन नेमिंग वाला भी कर लेते हैं। इसका क्या करते हैं हम, ने, नेम डालते हैं A B C D and उसका क्या दिया हुआ है, 9 मीटर लॉन्ग दिया हुआ है, उसका एक मेजरमेंट 9 मीटर दिया हुआ है। अब इसको यहाँ पे भी लिख सकते हैं और यहाँ पे सारे साइड्स क्या होते हैं, सेम होते हैं, तो 9 मीटर्स यहाँ पे लिख लिया हमने, कहीं भी लिख सकते हैं। ओके, अब क्या करते हैं हम, स्क्वायर का फॉर्मूला याद करते हैं। स्क्वायर का फॉर्मूला क्या था, यहाँ पे लिखा हुआ है, perimeter of square is equals to 4 into length of one side. तो हमें वन साइड दिया हुआ है एंड हमें क्या करना है, उसको 4 से मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, फॉर्मूला लिखेंगे, 4 into length of one side. Okay, length of one side. So put करना स्टार्ट करते हैं। 4 इंटू लेंथ ऑफ क्या है, 9 दिया हुआ है। यहाँ क्या आ जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद 36, तो यहाँ क्या आएगा 36। क्या है ये, मीटर्स में आंसर है, तुम क्या आंसर में क्या लिखेंगे, मीटर।
हमें क्या मिल गया? Perimeter ऑफ स्क्वायर मिल गया हमें 36 मीटर। ओके, ये तीन क्वेश्चंस हमने अभी सॉल्व किए हैं और आगे के क्वेश्चंस जितने भी बचे हुए हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे। अगर आप लोगों को अच्छी तरह से समझा और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना और आपके जो भी फ्रेंड्स होंगे उनको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस शेयर करना। उनको भी पढ़ना है ना तो उनको भी शेयर करना। ओके, तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।